Hi this is Nikhil and welcome back to my yt channel again. आप लोग जब भी कोई नया स्मार्टफोन परचेस करते हो तो आप सबसे पहले उसमें क्या देखते हो? दोस्तों मैं तो यहाँ प्रोसेसर के अलावा कैमरा स्पेसिफिकेशन को भी प्रायोरिटी देता हूँ। आजकल जो ट्रेंड चल रहा है ना मल्टी कैमरा सेटअप का, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। डुअल कैमरा सेटअप से शुरू होकर के अब ये मामला पेंटा कैमरा सेटअप तक पहुंच चुका है। वैसे हालांकि इंडिया के अंदर अभी कोई ऐसा स्मार्टफोन लॉन्च नहीं हुआ है जहां पे आपको पेंटा कैमरा सेटअप प्रोवाइड किया गया हो, लेकिन आजकल क्वाड कैमरा सेटअप को लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, यूजर्स को काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आपको कोई ऐसा स्मार्टफोन चाहिए जिसमें आपको चार रियर कैमरास मिल जाए, वो भी ऐसे रियर कैमरास होने चाहिए जो कि आपको बेस्ट क्वालिटी प्रोवाइड करे, बेस्ट फोटोज़ प्रोवाइड करे और बेस्ट वीडियो रिकॉर्डिंग प्रोवाइड करे, तो इसके लिए मैं आपको ऐसे स्मार्टफोन बताने वाला हूँ, ऐसे बेस्ट स्मार्टफोन बताने वाला हूँ जो कि आप परचेस कर सकते हो अंडर थर्टीन थाउजेंड रुपीज़, थर्टीन नहीं थर्टी थाउजेंड रुपीज़। सो बने रहेगा इस वीडियो में। You are watching my YouTube channel Techexplainer. चलिए जानते हैं कुछ बढ़िया बेस्ट कैमरास की बात हो और वन प्लस का कोई स्मार्टफोन ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता दोस्तों। यहाँ पे हमने वन प्लस नॉर्ड को भी शामिल किया है। इसकी ड्यूरेबिलिटी को लेकर के थोड़ी सी प्रॉब्लम है, लेकिन कैमरा और प्रोसेसिंग को लेकर के तो कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली। 48 एमपी वाला क्वाड रियर कैमरा सेटअप आपको यहाँ पे दिया जाता है, जहाँ पे आपको 48 एमपी का मेन सेंसर मिलता है, 8 एमपी का वाइड एंगल लेंस मिलता है, 2 एमपी का माइक्रो सेंसर मिलता है और 5 एमपी का डेप्थ सेंसर आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। इसके जो कैमरास की खास बात है वो ये है कि आपको यहाँ पे ओ I S वाला फीचर प्रोवाइड किया जा रहा है, जो कि मोस्टली आपको प्रीमियम स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। इसके अलावा सेल्फी कैमरास भी 105 डिग्री एंगल वाले, मतलब वाइड एंगल शॉट के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल चीज़ है ये। बाकी की specs की अगर बात करें तो आपको सिक्स पॉइंट डबल फोर इंचेस वाली full H D plus flat AMOLED display मिल जाएगी, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा, स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी प्रोसेसर मिल जाएगा, अप टू बारह जी बी ऑफ रैम मिल जाएगी and four thousand one hundred fifteen million per hour वाली बैटरी मिल जाएगी जो कि थर्टी थ्री वॉट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। पोको की ओर से पोको एम टू प्रो एक ऐसा स्मार्टफोन है जो कि रीब्रांडेड होने के साथ साथ अफोर्डेबल स्मार्टफोन भी है, जो कि Redmi Note 9 Pro globally launch हुआ था, वो यही स्मार्टफोन है। बस फर्क इतना है कि यहाँ पे आपको चार्जिंग टेक्नोलॉजी अच्छी खासी दी जा रही है, लेकिन रीब्रांडेड होने के बाद में भी हमारा नुकसान क्या है दोस्तों, अगर आपको उसी प्राइस रेंज में कुछ अच्छे फीचर दिए जा रहे हैं तो नुकसान क्या है हमारा। यहाँ पे भी आपको सेम केस देखने को मिलेगा दोस्तों। फोर्टी एट एम पी का मेन सेंसर है, फाइव एम पी का माइक्रो सेंसर है, उसके बाद में एट एम पी का अल्ट्रा वाइड सेंसर है और दो एम पी का डेप्थ सेंसर मिलेगा। सेल्फीज के लिए भी आपको यहाँ पे सिक्सटीन एम पी का सेल्फी कैमरा प्रोवाइड किया गया जो कि ए आई डिटेक्शन, ए आई पोर्ट्रेट जैसे मोड को सपोर्ट करता है। इसके अलावा दस और मोड मिल जाती है आपको इसके साथ में। बाकी के की स्पेसिफिकेशन में आपको सेवन ट्वेंटी जी वाला प्रोसेसर मिल जाता है, थर्टी थ्री वाट की फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी मिल जाती है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस वाली एक फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है और up to six G B of RAM and one twenty eight G B of internal storage आपको यहाँ पे मिलता है। पोको एम टू प्रो के बाद में अगर मैं बेस्ट स्मार्टफोन बताऊँ रेडमी का कोई भी, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा Redmi Note 9 Pro Max। जी हाँ, ये स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया है और इसे मुझे पोको एम टू प्रो के पहले सजेस्ट करना था, आपको पहले रिप्रेजेंट करना था, लेकिन चलता है इतना ऊपर नीचे होता रहता है। दूसरी चीज़ है 64 फोर का क्वाड रियर कैमरा सेटअप आपको यहाँ पे दिया जाता है, जहाँ पे आपको 64 फोर का मेन सेंसर मिलता है 8 एमपी का अल्ट्रा वाइड सेंसर मिलता है 5 एमपी का माइक्रो सेंसर दिया जाता है और 2 एमपी का डेप्थ सेंसर मिलता है। और साथ में सेल्फीज के लिए, आपके सेल्फीज के लिए भी यहाँ पे आपको एक अच्छा कैमरा प्रोवाइड किया गया है। थर्टी टू एमपी का सेल्फी कैमरा आपको यहाँ पे मिलता है। रेडमी का ही कोई स्मार्टफोन चाहिए आपको कैमरास के लिए तो ये स्मार्टफोन एकदम परफेक्ट है। बाकी इसके जो की स्पेसिफिकेशन है वो है six point six seven inches वाली एक full H D plus display five thousand twenty million per hour battery thirty three watt की फास्ट चार्जिंग का SPORT मिलता है स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी प्रोसेसर मिलता है up to eight G B of RAM and one twenty eight G B of internal storage आपको यहाँ पे दिया गया है। अब आपको कोई ऐसा स्मार्टफोन चाहिए जो कि चाइनीज़ भी ना हो और कैमरा भी काफ़ी जोरदार रहे, तो सिर्फ एक कंपनी है जो कि आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करेगी, सैमसंग। जी हाँ, इसी की तरफ से गैलेक्सी ए फिफ्टी वन आता है जो कि अपने बेहतरीन कैमरा सेटअप के साथ में आ रहा है। इन्फिनिटी ओ वाली डिस्प्ले मिल जाती है आपको यहाँ पे। मेन चीज़ है कैमरा, तो कैमरा में आपको 48 एमपी का क्वाड रियर कैमरा सेटअप आपको यहाँ पे मिलता है, 48 एमपी का मेन सेंसर मिलता है, साथ में आपको 12 एमपी का वाइड एंगल लेंस मिलता है, 5 एमपी का माइक्रो सेंसर है और 5 एमपी का पोर्ट्रेट सेंसर। तो दूसरी चीज़ है यहाँ पे आपको 32 एमपी का सेल्फी कैमरा प्रोवाइड किया गया है जो कि बिक्सी विजन, हाइपर लैप्स और सुपर स्लोमो जैसे features के साथ में आता है। बाकी की की specs में आपको 6.5 इंचेस वाली सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगी, एक्सनस नाइन सिक्स डबल वन वाला प्रोसेसर मिल जाता है और up to eight G B of RAM and one twenty eight G B of internal storage आपको यहाँ पे मिलता है। Realme का भी एक आध स्मार्टफोन इस लिस्ट में होना जरूरी है। तो यहाँ पे अगर Realme X3 के सुपर जूम वाले वेरिएंट की बात आए तो उसे भला कौन कैसे बोल सकता है। Realme X3 super zoom में इसके जो रेगुलर वेरिएंट है Realme X3 के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छे इंप्रूवमेंट्स किए गए कैमरास में। लेकिन एक बात मेरे यहाँ पे समझ में नहीं आई, इसका जो पुराना वाला स्मार्टफोन था Realme X2, वहाँ पे आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई थी। Realme X3 के अंदर IPS LCD panel देकर के कंपनी ने क्या जताने की कोशिश की है, I don't know. Anyway यहाँ पे कैमरास की बात हो रही तो मैं कैमरास की बात करता हूँ। सिक्सटी फोर एमपी का क्वाड रियर कैमरा सेटअप आपको यहाँ पे मिलता है, जहाँ पे आपको सिक्सटी फोर एमपी का मेन सेंसर मिलता है जो कि अपने सिक्सटी एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ में आता है। उसके बाद में एट एमपी का पेरिस्कोप लेंस है, एट एमपी का अल्ट्रा वाइड सेंसर लेंस मिलता है और दो एमपी का माइक्रो सेंसर आपको यहाँ पे दिया गया है। स्टनिंग सेल्फीज के लिए आपको यहाँ पे थर्टी टू एमपी का dual in display selfie camera provide किया गया है, काफी अच्छी बात है। बाकी की की specs में आपको स्नैपड्रैगन 855 प्लस प्रोसेसर मिल जाता है, 6.6 इंचेस वाली एक 120 ट्वेंटी हर्ट्ज एलसीडी डिस्प्ले मिल जाती है, चार हज़ार दो सौ एम एच वाली बैटरी मिल जाती है, 30 वाट की फास्ट चार्जिंग का SPORT मिलता है और अप टू बारह G B of RAM and two fifty six G B of internal storage मिलता है। और क्या चाहिए। Realme की तरफ से दूसरे स्मार्टफोन को भी मैंने इस लिस्ट में शामिल किया जो कि है Realme X2 Pro जी हाँ, क्योंकि काफ़ी सही स्पेसिफिकेशन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। हालांकि इसका कुछ प्राइस वाइस बढ़ा दिया गया जब से Realme X3 series India के अंदर आई है तब से, लेकिन यही होती है एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी। एनीवे यहाँ पे हम लोग कैमरास की बात करें तो सिक्सटी फोर एमपी का क्वाड रियर कैमरा सेटअप आपको यहाँ पे दिया जाता है, जहाँ पे आपको सिक्सटी फोर एमपी का मेन सेंसर मिलता है, तेरह एमपी का टेलीफोटो लेंस मिल जाता है, एट एमपी का अल्ट्रा वाइड सेंसर मिलता है और दो एमपी का डेप्थ सेंसर आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। और सेल्फीज लेने के लिए आपको यहाँ पे सिक्सटीन एमपी का सेल्फी कैमरा भी दिया गया है।
बाकी के जो की specs है उसमें आपको स्नैपड्रैगन 855 प्लस वाला प्रोसेसर मिलता है, डॉल्बी एटमॉस साउंड सिस्टम मिल जाता है, 6.5 इंचेस वाली एक 90 हर्ट्ज एमोलेड डिस्प्ले आपको यहाँ पे मिल जाती है, चार हज़ार एम एच वाली बैटरी भी मिलती है। मैंने सोचा सैमसंग का एक और स्मार्टफोन इस लिस्ट में इंक्लूड कर देता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे हैं आजकल जो कि पहला प्रेफरेंस दे रहे सैमसंग के स्मार्टफोन को एंटी चाइना सेंटीमेंट के चलते, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको सैमसंग एम थर्टी वन प्रोवाइड किया इस लिस्ट के अंदर। सो दोस्तों यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर एम पी का क्वाड रियर कैम सेटअप मिल जाता है, जहाँ पे आपको सिक्सटी फोर एम पी का एक मेन सेंसर मिलता है, एट एम पी का अल्ट्रावाइड सेंसर मिलता है, फाइव एम पी का माइक्रो सेंसर है और फाइव एम पी का डेप्थ सेंसर मिलता है। सेल्फीज के लिए यहाँ पे हमेशा की तरह थर्टी टू एम पी का सेल्फी कैमरा प्रोवाइड किया गया है। बाकी के की specs में सिक्स थाउजेंड मिली एम्पेयर आवर वाली बड़ी बैटरी मिल जाती है, पंद्रह वाट की फास्ट चार्जिंग का SPORT मिल जाता है, सिक्स पॉइंट फोर इंचेस वाले एक फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, Exynos nine six double one वाला चिपसेट मिल जाता है और up to six G B of RAM and one twenty eight G B of internal storage आपको यहाँ पे मिलता है। तो दोस्तों ये ऐसे स्मार्टफोन थे जो कि आपको best quad camera setup provide करते हैं। वैसे क्वाड कैमरा सेटअप की जहाँ तक बात है तो आपको दस हज़ार के अंदर भी मिल जाते हैं, लेकिन जहाँ आती बात क्वालिटी की दोस्तों तो वहाँ पे आपको तीस हज़ार के अंदर वाले स्मार्टफोन ही बेस्ट क्वालिटी प्रोवाइड करते हैं। वैसे बेस्ट कैमरास के लिए तीस हज़ार के ऊपर वाले स्मार्टफोन को भी परचेस कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम लोग ने बात की थी कि आपको तीस हज़ार के अंदर ऐसे कौन से स्मार्टफोन है जो कि बेस्ट कैमरा specs प्रोवाइड कर पाएंगे। सो, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के बीच में। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा कि इस तरीके की डेली टेक वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलने वाली है। फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।